दोस्तों मेरा नाम है कुमकुम बिनबाल प्रधान मंत्री मोधी का कैमरा प्रेम कितना गहरा है? आपको बताने की जर्वत नहीं है प्रधान मंत्री मोधी जी के गाड़ी में खुद मुख्यमंत्री योगी आदिपतिनाथ बैट पाए ना बैट पाए लेकिन कैमरा पर्सन के बिना तो प्रेम अपने गाड़ी से नीचे पैर भी नहीं रखते और ऐसा ही प्रेम एक बार फिर देखने को बिला प्रेम मोधी का कैमरे को लेकर कहां उनके ग्रेराज गुजरात में दोस्तों गुजरात के इन्वेस्टर समिट में एक कारिक्रम के दौरांस साइन्स सिटी में रोबोट्स मौजूद थे टेकनलोजी की बात हो रही थी और पियम मोधी एक शक से बात कर रहे थे लेकिन कैमरे ने कुछ ऐसा पकड़ लिया जो बड़े महीन से अगर आप देखेंगे तो समझेंगे कि पियम मोधी देखें इधर चाहे उधर लेकिन उनकी नजर कैमरे के फ्रेम में होती है और इस बात पर होती है कि उनके कैमरे के फ्रेम के आगे कोई धीना आ जाए अब फुल प्लेट आपको पूरी वीडियो समझाती हूं प्रधान मंत्री मोधी साइड में एक शक्स से बात कर रहे हैं वो शक्स उनको कुछ समझा रहा है और पियम मोधी बड़े फॉर से सुन रहे हैं और एक शक्स बिल्कुल उनके साइड में बिल्कुल दूसरी तरफ पहले से ही मौजूद है पियम मोधी के फ्रेम में हलका सा वो शक्स पहले से ही आ रहा है लेकिन पियम मोधी को पता चल जाता है कि यह जो शक्स साइड में है यह मेरा फ्रेम खराब कर सकता है और पियम मोधी हलका सा एक इशारा करते हैं हाथ से जैसे ही पियम मोधी इशारा में केबल PM मोदी ही दिखें मैं तो हैरान हूँ दोस्तों मोदी जी को PM बने तो 9 साल से उपर का वक्त हो गया है और PM मोदी के कैमरे को लेकर उनके फ्रेम को लेकर वो कितने सजग हैं उसका उधारण तो वो कई बार मीडिया के आगे देख चुके हैं पप्लिक प्लाटफॉर्म में देख चुके हैं एक बार तो एक सुरक्षा कर्मी ने डांट खा ली थी क्योंकि वो PM मोदी के फ्रेम के आगे आ रहा था वही PM मोदी के फ्रेम के आगे फेस्बुक के मालिक माग जुकरबर गाते तो PM मोदी उनको तक अटा देते हैं तो फिर ये कौन शक्स है जिसको इतना नहीं पता कि सामने कैमरा है कैमरा के आगे PM मोदी है और फ्रेम है तो किसकी कैसे हिमाकत हो सकती है कि PM मोदी के फ्रेम को खराब कर दे वो तो हमारे मोदी जी इतने दयालू है कि बस हाथ का इशारा करके अगले को बता देते और अगला समझ भी जाता है यह तो कोई और नेता होता तो फोट जोर से डाट देता है दोस्तो PM मोदी के इस कैमरे प्रेम पर आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और जितना हो सके चैनल को शियर करें दोस्तों सब्सक्राइब करें और थैंक्स और जोइन के ओप्शन से अगर आप चाहें तो कुछ आर्थिक मदद भी चैनल की कर सकते हैं